दोस्तों, सुनने में आया है कि जो केस चल रहा था, कंट्रोवर्सी जो केस चल रहा था kamraj और हितिशा चंद्रानी के बारे में हम डिस्कस किए थे लास्ट वीडियो में, वो अभी हमें खबर मिली है, कुछ ही देर में पहले ही हमें ये खबर मिली है कि ये क्लो ये जो केस है वो क्लोज़ कर दिया गया है। तो ये क्यों किया गया? एक्चुअली पुलिस के इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर जिनको ये दिया गया था, सौंपा गया था ये इन्वेस्टिगेशन, उन्होंने बोला कि we did not find any CCTV footage at the place, so we don't have any particular evidence regarding this. सिर्फ बयान से ही uh, ये साफ पता नहीं चलता, लेकिन uh, उनको सीसीटीवी फुटेज भी इसके लिए चाहिए। तो उनको कुछ ऐसा सुराग नहीं मिला या एविडेंस नहीं मिला जिससे ये साबित हो सके कि ये लोग जो बोल रहे हैं वो सच है। तो भी पता चला है कि हितिशा चंद्रानी जो जिसको पुलिस के पास आना चाहिए था इन्वेस्टिगेशन के रिलेटेड क्वेश्चनर के लिए, इंटरोगेशन के लिए, वो अभी वो लापता हो गई है या फिर वो चली गई है, मुंबई, महाराष्ट्र मुंबई चली गई है, सुनने को मिला है। तो ये इन्वेस्टिगेशन अभी होल्ड में है और या तो फिर इसको रोक दिया गया है। ये बोलेंगे तो एक तरफ का वन साइडेड विन हुआ kamraj के लिए, क्योंकि आप लोगों ने बहुत उनको सपोर्ट किया। तो अपार्ट फ्रॉम पुलिस इंक्वायरी, आप, आप लोगों का बहुत ही हाथ है इसमें, इस केस में जीतने के लिए, kamraj के लिए, kamraj की जीत के लिए। हमने जितना क्वेश्चन रखा है उतना क्वेश्चन काफ़ी है। पुलिस के इंटरोगेशन जितना होना चाहिए, जितना पुलिस के पास क्वेश्चन नहीं होगा उतना क्वेश्चन हम के सामने रख दिए हैं कि ये क्यों हुआ। तो इससे पता चल गया है कि kamraj is innocent. तो it's a great win for kamraj and the credit goes to you all people. और एक शॉकिंग चीज़ पता चली है कि सेंट जॉन हॉस्पिटल में जिस जो, जो कर रहे थे investigation regarding the um, assault, uh, physical assault uh, that has caused by kamraj to uh, Chandrani, uh, वो बोल रहे हैं कि that is not physical assault, वो फिजिकल असॉल्ट uh, उनको उनके पंच करने से हुआ था। ये फिजिकल असॉल्ट उनके पंच होने करने से किया गया था, ये उनके पास कुछ एविडेंस है नहीं उस बारे में कुछ उनको, आ, तो फिर टेस्ट करने के बाद जो कि हॉस्पिटल सेंट जॉन्स में हुआ, उससे कुछ पता नहीं चलता है कि ये फिजिकल असॉल्ट था, ये फिजिकल असॉल्ट नहीं था। तो इससे साफ पता चल जा रहा है कि ये आ, एक या तो फिर एक कुछ बना बनी बनाई चीज़ है, पूरे बनाया हुआ है चीज़, ये कुछ सच है नहीं इसमें। वेल, इस केस के बाद या तो फिर ऐसा भी हो सकता है कि आ, बहुत सारे ऐसे लोग भी निकले जो कि डिलीवरी बॉय होते हैं, उनका रिएक्शन कुछ कस्टमर्स के ऊपर ख़राब भी हो सकता है। तो इसलिए हम होप करते हैं कि ऐसा ना हो और ये सब का रिएक्शन डिलीवर और डिलीवरी बॉयज़ या तो फिर जो भी है इस फील्ड में, फूड डिलीवरी फील्ड में है, उनके ऊपर ये असर नहीं होना चाहिए और हम लोग ऐसे ही बर्ताव करें। इस एक ही इंसिडेंट से ये हम डिसाइड नहीं कर सकते कि हर कोई ऐसा ही होगा। तो गौरतलब बोलेंगे तो हर कस्टमर ऐसा बिहेव नहीं करते, लेकिन कुछ कस्टमर्स की वजह से हम डिसाइड नहीं कर सकते सबका सेम व्यवहार या तो फिर बिहेवियर हम डिसाइड नहीं कर सकते। तो हमको ये पकड़ के चलना होगा कि we should be nicely behaved with food delivery agents, या तो फिर कहीं होटल में हम रहते हैं तो हम उन जो भी हमारा ख्याल रखता है या कोई भी सर्विस में होता है, होटल सर्विस में, तो उनको उनके काम को हम अप्रिशिएट करना चाहिए। अगर अच्छा लगे तो उनको टिप देना चाहिए। तो we should be well behave towards them, क्योंकि वो बहुत ही हार्डवर्क करते हैं हमारा खुद का ख्याल रखने के लिए। इस इंडस्ट्री में है, फूड एंड सर्विस इंडस्ट्री या तो फिर होटल इंडस्ट्री, ये लोग आ, हमारे सर्विस के बारे में ही सोचते हैं, तो हमें उनके साथ अच्छा ही व्यवहार करना चाहिए, so that it does not impact the whole industry and its people. तो दोस्तों मैं इतना बताना चाहूँगा कि ये केस जो कि हम बोलेंगे तो जीत चुके हैं, जो कि जो हम सपोर्ट में आया है kamraj की तरफ से, और हम होप करते हैं कि उसको अपना उसका जॉब वापस मिल जाए। तो चलिए हम यही होप करते हैं कि उसको फिर से बुलाया जाए ZOMATO ये में, तो कि ताकि उसका जॉब वापस आ जाए और he is able to earn his bread and butter for his family. तो इसी बात से हम वीडियो को ख़त्म करते हैं और यही होगा शायद इस कंट्रोवर्सी का लास्ट वीडियो, और हम इस बारे में कुछ ज़्यादा कुछ information since this case is on since the case is on hold, तो हमें ज़्यादा कुछ जानकारी इसके बारे में मिलेगा नहीं, क्योंकि ये बोलेंगे तो kamraj तो जीत चुके हैं केस। तो बस हमें यही करना है होप कि kamraj को फिर से वही सेम लाइफ लीड करने को मिले। तो दोस्तों इसी के साथ ख़त्म करते हैं ये व्लॉग। आपको कैसा लगा व्लॉग ज़रूर मुझे लाइक और कमेंट कीजिए, और जिन्होंने इस चैनल को SUBSCRIBE नहीं किया है वो SUBSCRIBE कर लें और प्रेस BELL ALL NOTIFICATION करना ना भूलें ताकि ताकि आपको वीडियो के नए अपडेट्स मिलते रहें। तो दोस्तों मैं शोभन इसी के साथ विदा लेता हूँ आपसे, फिर मिलते हैं और एक नए वीडियो के साथ इस चैनल TREX TECH में। तब तक के लिए bye bye, see you, take care.